अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीखेंगे पांच ऐसे फ़िक्रात जो कि गुस्से में बोलने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। नंबर वन, बेवकूफ़ मत बनो। ठीक है, इसकी इंग्लिश क्या होगी? Don't be a fool. बेवकूफ़ की इंग्लिश क्या होगी? फूल। और don't be a fool, ठीक है, तुम बेवकूफ़ मत बनो। ठीक है, किसी को तकलीफ़ मत दो, इसकी इंग्लिश क्या होगी? Don't trouble anyone. तकलीफ़ की इंग्लिश होती है trouble, T R O U B L E, trouble. और किसी को anyone, don't trouble anyone. दफ़ा हो जाओ, अहमक। अब अहमक की इंग्लिश क्या होगी? इडियट। और दफ़ा हो जाने की इंग्लिश क्या होगी? गेट आउट। तो आप इसको कैसे बोलेंगे? गेट आउट, ठीक है, गेट आउट इडियट को, ठीक है, गेट आउट इडियट। आप बकवास बंद करो, ठीक है, बकवास बंद करो, शट अप। अगर यहाँ पे आ जाए बकवास बंद करो तुम, तो आप इसको कैसे बोलेंगे? U S U T, you shut up. क्या वर्ड होगा? You shut up. फिर आगे आप देखें जो फाइव वर्ड है, आपे से बाहर मत हो। तो हमने जैसे सीखा आपे से बाहर मत हो, डोंट, बाहर मत हो की इंग्लिश क्या होगी? Lose, L O S E, lose. आपे से बाहर मत हो, your temper, ठीक है, your temper. आपे की इंग्लिश क्या होगी? टेम्पर, यानी कि अपना जो आप जो है गुस्सा उसको मत खो या अपनी हद से बाहर मत निकलो। तो इसके don't lose your temper. तो ये फाइव वर्ड्स हैं जो गुस्से में बोले जाते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल studywithkhaula को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।